आज इस देश में अगर सबसे ज़्यादा कोई परिवारवाद का पोषक है तो नरेंद्र मोदी। अजित पवार से लेकर के ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कांग्रेस के नेता हुआ करते थे, जो परिवारवाद के प्रतीक थे, वह आज सभी भारतीय जनता पार्टी की शोभा बढ़ा रहे हैं। नरेंद्र जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो भीष्म पितामह जैसा इस देश का प्रतापी राजा आंख मूंदे हुए था। तो आप भीष्म पितामह की भी हम इनको कैटेगरी में नहीं मैं मानता, मैं मानता हूँ कि धृतराष्ट्र हो गए हैं जो आंख पर पट्टी बांधे हुए हैं। अपने को राष्ट्रपति राष्ट्रपति बनने के लिए कह रहे होंगे, राष्ट्रपति जी लोग को भी अवसर मिलता है देश को संबोधित करने के लिए। अब तो उनका रिटायरमेंट का है ना, शायद वो देख रहे हैं कि हम पचहत्तर साल पूरा हो गया तो मार्गदर्शक मंडल में न जाएं, इसीलिए राष्ट्रपति उष्पति बनने का जुगत उगत लगा रखे होंगे, इसके बारे में वो कह रहे होंगे। बाकी उनको तो पार्टी ही उनको प्रधानमंत्री नहीं बनाएगी।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। प्रधानमंत्री मोदी ने आज लाल किले की प्राचीर से भ्रष्टाचार और परिवारवाद को लेकर बड़ा हमला बोला है। हमारे साथ है bihar सरकार के पूर्व मंत्री और आरजेडी एमएलए Sudhakar Singh ji. सर, आज प्रधानमंत्री मोदी दसवीं बार लाल किले की प्राचीर से बोल रहे थे, उन्होंने परिवारवाद और भ्रष्टाचार को लेकर विपक्षी दलों पर निशाना साधा है।
आप देखे होंगे बड़ा आश्चर्यजनक तरीके से जब चुनावी साल आता है तो देश के जो प्रधानमंत्री होते हैं, और चूँकि ये नौ साल से प्रधानमंत्री हैं तो अपनी उपलब्धियों के आधार पर देश में चुनाव लड़ने की बात करते हैं कि हमने जीवन में क्या-क्या काम किया है और उस उपलब्धियों के आधार पर वोट मांगते हैं, या हम आगे क्या करेंगे। पहली बार देश के प्रधानमंत्री को आपने देखा होगा जिसके पास उपलब्धि नहीं होने के चलते कुछ भी हम बोल सकते हैं, इस विशेषाधिकार का इस्तेमाल करते हुए असत्य बातें, झूठ बातें बोली। आज इस देश में अगर सबसे ज़्यादा कोई परिवारवाद का पोषक है तो नरेंद्र मोदी। अजित पवार से लेकर के ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कांग्रेस के नेता हुआ करते थे, जो परिवारवाद के प्रतीक थे, वह आज सभी भारतीय जनता पार्टी की शोभा बढ़ा रहे हैं। नरेंद्र मोदी की जो बारात है, उस बारात के ये बाराती लोग हैं। तो ये असत्य बात बोल रहे हैं। प्रधानमंत्री जी को देश से माफ़ी मांगना चाहिए। ऐसे लोग जो महाभ्रष्ट की श्रेणी में लोग हैं, ये नहीं है कि केवल परिवारवाद के ही प्रतीक है, ये भ्रष्टाचार के भी प्रतीक हैं। ये कई अवसरों पर इनके खिलाफ प्रधानमंत्री मोदी जी ने आरोप लगाया, आज उनके साथ गलबहिया किए हुए हैं। तो यह क्या माना जाना चाहिए? यही माना जाना चाहिए कि जब आपके साथ हैं तो साफ हैं और जो विपक्ष में हैं तो बेईमान हैं। यह जो मोदी जी ने नई परिभाषा राजनीति में गढ़ने का प्रयास कर रहा है, इससे देश के लोग समझते हैं, बुद्धिजीवी और आम मतदाता, कि नरेंद्र मोदी जी के पास कोई उपलब्धि नहीं।
प्रधानमंत्री मणिपुर के लेकर भाषण की शुरुआत किए, विपक्ष की ओर से लगातार मांग किया जा रहा था कि सदन में आकर बोले। आज जो लाल किला की भाषण की शुरुआत है, क्या आप लोग संतुष्ट हैं कि मणिपुर के से जो उनकी शुरुआत हुई है, सकारात्मक मैसेज आएगा?
देखिए, हम लोग तो ये मानते हैं कि देश के प्रधानमंत्री को देश के प्राचीर से, लाल किला के प्राचीर से माफ़ी मांगना चाहिए था कि मेरे जैसे प्रधानमंत्री रहते हुए हमारे देश के बहु बेटियों के साथ बलात्कार हुआ। ठीक उसी तरह से जब आप महाभारत काल में जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो भीष्म पितामह जैसा इस देश का प्रतापी राजा आंख मूंदे हुए था। तो आप भीष्म पितामह की भी हम इनको कैटेगरी में नहीं मैं मानता। मैं मानता हूँ कि धृतराष्ट्र हो गए हैं जो आंख पर पट्टी बांधे हुए हैं। जब इतने बड़े संकट में भी आप बचाने का काम नहीं किए तो कम से कम माफ़ी तो मांग लिए होते इस देश के लोगों से कि मैं सरकार चलाने में सक्षम नहीं हूँ, हमको देश माफ़ करे।
जी। प्रधानमंत्री ये भी कहते हैं कि 10 साल तक देश की जनता की सेवा किया, एक बार फिर से अगले साल जो है लाल किले की प्राचीर से मैं ही संबोधन दूंगा। उनका साफ इशारा था कि आगामी जो लोकसभा चुनाव है उसमें एनडीए और मोदी सरकार की वापसी हो रही है।
शायद अपने को राष्ट्रपति उष्पति बनने के लिए कह रहे होंगे। राष्ट्रपति जी लोग को भी अवसर मिलता है देश को संबोधित करने के लिए। अब तो उनका रिटायरमेंट का है ना, जब वो पचहत्तर साल रखा अपनी ही पार्टी के भीतर कि पचहत्तर साल से ऊपर वाले को चुनावी राजनीति से बाहर करके मार्गदर्शक मंडल में भेज दिया गया, आडवाणी जी और जोशी जी जैसे लोगों को, तो अब शायद वो देख रहे हैं कि हम पचहत्तर साल पूरा हो गया तो मार्गदर्शक मंडल में न जाएं, इसीलिए राष्ट्रपति उष्पति बनने का जुगत उगत लगा रखे होंगे, इसके बारे में वो कह रहे होंगे। बाकी उनको तो पार्टी ही उनको प्रधानमंत्री नहीं बनाएगी।
जी। एक आखिरी सवाल है सर कि आज लाल किले की प्राचीर पर जब प्रधानमंत्री का संबोधन चल रहा था उस समय कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे मौजूद नहीं थे। बीजेपी की ओर से कहा जा रहा है कि अब कांग्रेस अपने आप को विपक्ष में नेता मानने के लिए भी तैयार नहीं है।
मल्लिकार्जुन खड़गे बड़े नेता हैं, अनुभवी नेता हैं, नौ बार लोकसभा के सदस्य रहे हैं। उनको देश की और राज्य की राजनीति समझाने की हम लोग ज़रूरत नहीं कर सकते। ज़रूर वो स्वतंत्रता संग्राम, स्वतंत्रता दिवस पर ज़रूर वो कार्यक्रम में भाग लिए होंगे, क्योंकि वो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, कांग्रेस के कार्यक्रम होंगे स्वतंत्रता दिवस पर, उसमें शरीक हुए हैं, हुए होंगे और वो उनकी एक दायित्व तो है। कोई ज़रूरी नहीं है कि पूरा संपूर्ण देश लाल किला के ही मैदान में पहुँचे। और दिल्ली, लाल किला का मैदान छोड़िए, दिल्ली इतनी बड़ी नहीं है कि देश के सभी लोग वहाँ पहुँचे। ये ओछी मानसिकता का परिचायक है भारतीय जनता पार्टी का आरोप लगाना। भारतीय जनता पार्टी के भी लाखों कार्यकर्ता वहाँ नहीं पहुँच पाए होंगे, तो क्या वो राष्ट्रद्रोही लोग हैं? क्या वो पार्टी विरोधी लोग हैं? इस तरह की मान बोलने वाले लोगों की मानसिकता समझ में आती है कि कुंठित मानसिकता के लोग हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये bihar सरकार में पूर्व मंत्री और आरजेडी एमएलए Sudhakar Singh, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।